हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे रिबन हेयर रबर बैंड और टाई हेयर रबर बैंड आप घर पर इजीली कैसे बना सकते हो। तो ये रही रिबन रबर बैंड की कटिंग। इस तरीके से आपको पेपर पर एक पैटर्न काट लेना है और फिर इस ड्रॉ करके आपको कपड़े पर ही काट लेना है। काफ़ी इजी होता है, ये आसानी से बन जाएगा। तो ये देखिए, ये इस तरीके से मैंने काट लिया है। अपने बालों की अकॉर्डिंग आप रबर बैंड रिबन की लेंथ ले सकते हो। फिर इतने एरिया को आपको सीना नहीं है, ये छोड़ देना है, ये लास्ट में हमें सीना है। और ये जॉर्जेट फैब्रिक है, ये हमारे बालों पर काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि जॉर्जेट में काफ़ी लचक होती है कपड़े में और कॉटन कपड़े में नहीं होती है। तो ये तीन बालिस्त का है, आप अपने हाथ के अंदाज़ा लगा सकते हो। अगर आपके बालों की लेंथ कम है तो आप छोटा भी बना सकते हो। फिर इसे आपको पिन या फिर पेन की मदद से सीधा कर लेना है। तो इस तरीके से इसे सीधा कर लिया है। फिर दूसरी साइड का भी हमें ऐसे कर लेना है। तो दोनों साइड का इस टाइप से आपको करने के बाद बीच का सेंटर पॉइंट जो हमने नहीं स्टिचिंग किया था वो लास्ट में हमें स्टिचिंग करना है इतने एरिए पर। तो सिलने के बाद ये कुछ इस टाइप का हो जाएगा। तो ये रहा DIY hair ribbon rubber band. फिर हमें लेना है रबर बैंड। तो रबर बैंड में आपको इसे अटैच करना है, आपको इसमें गार्ड लगाना है ताकि ये रिबन जो हमने बनाया है इस रबर बैंड में अच्छी तरीके से अटैच हो जाए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरा DIY ribbon hair rubber band? तो सेकंड हमारा है टाई हेयर रबर बैंड। तो इसे भी आपको एक पेपर पर ड्रॉ करना है और इसका पैटर्न भी काट लेना है। फिर सेम पैटर्न की तरह ही हमें इसे कपड़े पर काटना है। ये पिछली वीडियो में हमने ये रबर बैंड बनाए थे, उसी में हमने ये अटैच कर दिया है। तो आप अपने सूट की मैचिंग का, ड्रेस की मैचिंग का भी रबर बैंड बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये कॉटन फैब्रिक है। इस टाइप के रबर बैंड में आपको जॉर्जेट फैब्रिक काफ़ी बेस्ट रहता है क्योंकि इस फैब्रिक में लचक रहती है और कॉटन फैब्रिक में नहीं रहती। तो कैसे लगे आपको मेरे DIY rubber band? तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपनी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।